तो लास्ट तक हम लोगों ने जो बातें कर ली थी वो ये थी कि potential एनर्जी का कॉन्सेप्ट किस तरह से हम समझते हैं और potential को उसकी हेल्प से किस तरह से समझ लेते हैं। तो <clears throat> एक रिलेशन हम लोगों ने देखा था potential एनर्जी और वर्क में। वो रिलेशन हमारा क्या आया था कि U initial minus U final is equal to integral F dot D R, याद है? मतलब जो आपका एक्सटर्नल वर्क था ये इसके बराबर था, बेसिकली सॉरी कंजर्वेटिव फोर्स के द्वारा जो किया गया वर्क डन था वो इसके बराबर आता है, ठीक भाई। या इसी को हम दूसरे लफ्ज़ों में लिख रहे थे कि ये जो था हमारा work done by conservative force था और ये किसके इक्वल होता है, minus times work done by external force, याद है? ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। फिर इसकी हेल्प से हम एक रिलेशन लिखते हैं, और रिलेशन किस तरह से होता है भाई, अगर u जो है वो इसका इंटीग्रेशन करने पर आ रहा है तो जो हम f निकालना होगा u से तो u का इंटी सॉरी डिफरेंशिएशन कर देंगे। तो जो f निकालते हैं वो किस तरह से निकालते हैं, F is equal to D U by D R. तो सिंपल सी बात है ना, ये इधर जाएगा, इसका इंटीग्रेशन होगा तो फिर यही एक्सप्रेशन मिल जाएगा, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। दूसरी बात क्या होती है, ये तो आर कैप की डायरेक्शन में हो गया। दूसरी क्या बात ये होती है कि इसको हम एक्स वाई जेड के टर्म्स में किस तरह से समझ सकते हैं, ठीक है ना, एक्स वाई जेड के टर्म्स में किस तरह से लिख सकते हैं कि F is equal to minus del U by del X I cap minus del U by del Y J cap minus del U by del Z K cap हो गया, ठीक है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। तो ये एक्सप्रेशन जो आपको दिख रहा है इससे हम potential एनर्जी अगर मैं as a function of X Y Z दिया हुआ है तो उससे हम फोर्स निकाल सकते हैं, और इस एक्सप्रेशन से अगर मैं force as a function of X Y Z दिया गया है तो वहाँ से हम सिंपली potential एनर्जी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ से फोर्स से potential एनर्जी और ये potential एनर्जी से फोर्स हम कैलकुलेट कर सकते हैं। सिमिलर टाइप का एक रिलेशन होता है हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के केस में। वो रिलेशन किस तरह से बनता है, देखो ध्यान से। हम लोगों ने क्या सीखा, हम लोगों ने ये सीखा कि V initial minus V final, कहते हैं potential, is equal to integral E dot D R, देखा था, ठीक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। यहाँ मैंने शायद एक माइनस साइन मिस कर दिया था ये, ठीक है ना, देखो ध्यान से, यहाँ तो कोई दिक्कत, कुछ गड़बड़ तो नहीं लिखा ना मैंने, सब सही है, ठीक है। देखो क्या आ गया यहाँ से, यहाँ से हमारे पास आ गया सिमिलर काइंड टाइप का रिलेशन, इसमें अप्लाई करके क्या निकाल सकते हैं, electric field की वैल्यू निकाल सकते हैं। Electric field की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, minus del V by del X. उसमें क्या था, यू था, इसमें क्या आ जाएगा वी, potential एनर्जी, इसमें क्या था, सॉरी इसमें क्या था potential, इसमें क्या था potential एनर्जी। Electric field का रिलेशन लिखा रहा है I cap minus del V by del Y J cap minus del V by del Z K cap.
क्या यहाँ तक बात क्लियर है कि यहाँ पे अगर हमें energy as a function of X Y Z या आर का फंक्शन दिया हुआ तो वहाँ से potential निकाल सकते हैं, और अगर potential as a function of X Y Z दिया गया तो वहाँ से हम electric field निकाल सकते हैं। अब सिंपल सिंपल जिसके एग्जाम्पल बन सकते हैं, वो एग्जाम्पल हम बहुत ईजिली कर सकते हैं, लेकिन उस पर टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लो अगर आपसे इस तरह से कुछ बोल दिया गया कि एक potential एनर्जी का फंक्शन कुछ इस तरह से दिया गया है कि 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 सॉरी जो potential है, potential एनर्जी की बात नहीं करेंगे यहाँ पर, सिंपल इलेक्ट्रोस्टैटिक में potential की बात करेंगे। potential को जिस तरह से दिया गया है टू एक्स, मान लो कि two x square Y Z cube इस तरह से दिया गया है, ठीक है ना। तो आपसे क्या बोला जाएगा कि बताओ इसका इस इस potential के अंतर्गत आपका electric field कितना होगा, इस potential के अंदर में electric field कितना होगा। तो आप सिंपल क्या करोगे, ये फॉर्मूला अप्लाई करोगे और यहाँ से electric field एक वेक्टर क्वांटिटी, बस देख रहे ये स्केलर क्वांटिटी है, और जब इसको इसमें रखोगे, यहाँ पुट करोगे तो एक आई का टर्म बनेगा, एक जे का टर्म बनेगा, के का टर्म बनेगा, जिसकी हेल्प से हम एक वेक्टर क्वांटिटी यहाँ से जनरेट कर लेंगे। तो इस तरह से हम potential की हेल्प से potential एनर्जी, सॉरी potential की हेल्प से हम electric field और electric field की हेल्प से हम potential निकाल सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत नहीं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अब इसमें आगे और क्या बात कर सकते हैं हम लोग, पहले एक काम करो, इसको उतार लो आप। इसी में आगे बढ़ते हुए अगर मान लो मैंने आपसे बोल दिया कि एक स्टेटमेंट मैंने आपसे बोला और उसमें आपसे सिंपल इतना पूछा ये सही है या गलत है, आपको सिंपल इतना बताना है। तो मान लो मैंने आपसे कुछ इस तरह से स्टेटमेंट दिया कि अगर if electric field is equal to zero, if electric field is equal to zero, it implies that potential is equal to zero. आप इस रिलेशन को अपने माइंड में ज़रूर रखें, E is equal to minus d V by minus d V by d R, ठीक है ना। जब हम लोगों ने तीन कोऑर्डिनेट सिस्टम में भी इसको चेंज करके लिख लिया था, तो आप सिंपली छोटा सा टर्म याद रखें, d is equal to minus d V by d R, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। दूसरा मान लो आपसे बोल दिया मैंने कि if V is equal to zero, it implies that E is equal to zero, मतलब अगर electric field कहीं पर ज़ीरो है तो क्या आप ये बोल सकते हैं कि potential उस जगह पर भी ज़ीरो होगा? या दूसरा स्टेटमेंट दिया गया है कि एक जगह पर potential ज़ीरो है और आप क्या बोल सकते हैं ये बात कि यहाँ पर electric field की वैल्यू भी ज़ीरो होने वाली है? किस तरह से अपन स्टेटमेंट दे सकते हैं? आपसे बोला गया, तो इसमें से कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है आपको सिंपल बताना है। सोचो, लगाओ दिमाग कि अगर कहीं पर electric field ज़ीरो है तो वहाँ पर potential ज़ीरो होगा, कैसा पॉसिबल है? Electric field ज़ीरो है तो आप potential ज़ीरो हो, दिख रहा है क्या? दिख रहा है? नहीं दिख रहा होगा। क्यों? देखो एग्जाम्पल देखो, इसका जरूर समझते हैं। यहाँ पर अगर आप electric field की वैल्यू ज़ीरो रखो तो भाई वी की वैल्यू कितनी आ जाती है हमारे पास, इंटीग्रेट करके आती है आपका वी इनिशियल से वी फाइनल आप इंटीग्रेट करते हैं तो आपके पास आ जाता है कि हमारे पास बन के आता है ई डी आर, ठीक है ना। तो आप इंटीग्रेशन यहाँ डी ई का वैल्यू जीरो रखोगे तो potential वैल्यू कुछ कांस्टेंट आएगी। ये तो मैथमेटिकली भी हम इस तरह से समझ सकते हैं। दूसरी बात हम एक तरह का और समझ सकते हैं, देखो ध्यान से, मान लो एक एग्जाम्पल समझ सकते हैं, देखो कुछ इस तरह का, एक चार्ज यहाँ क्यू रखा, एक चार्ज यहाँ क्यू रखा, एक चार्ज चार्ज यहाँ क्यू रखा है और एक चार्ज यहाँ भी क्यू रखा है। I don't know क्यों रखा है। तो आपसे बोला गया इस बताओ इसके सेंटर पे आप electric field और potential का खाली वो लिख दो, जो जीरो है नॉन जीरो, आपसे वो मतलब नहीं कि कितना होगा, सिर्फ इतना बता दो जीरो और नॉन जीरो। यहाँ पे अगर हम electric field की बात करें, electric field कितना होगा, देखो ध्यान से, इसकी वजह से इधर, इसकी वजह से इधर, इसकी वजह से इधर, इसकी वजह से इधर, क्या सब कुछ कैंसिल आउट हो जाएगा, क्या नॉन जीरो हो जाएगा? Electric field is not equal to zero, sorry क्या जीरो आ जाएगा, sorry I am sorry, electric field कितना आ जाएगा जीरो, क्योंकि सारे कैंसिल आउट हो गए। दूसरी बात, अगर potential पे बात करें तो potential क्या होगा, K Q by R, K sorry ये जो भी दूरी हो यहाँ से, K Q by R, K Q by R, K Q by R, K Q by R, या four K Q by R, यानी potential जो आएगा that is not equal to zero. तो अगर electric field जीरो है, इट वी कांट से, मतलब ये तो पॉसिबल ही नहीं होगा कि वहाँ पर potential जीरो हो, ठीक है ना। तो ये स्टेटमेंट तुम्हारा गलत है। दूसरे स्टेटमेंट में बात करते हैं, क्या potential जीरो है तो electric field वहाँ पे जीरो होगा? रख के देखो यहाँ पर potential जीरो है तो electric field स्टेटमेंट्स तो लग रहा है कि हाँ भाई, अगर हम E is equal to minus D by D R of zero करते हैं तो हमें electric field जीरो मिलना चाहिए। देखने में तो बिल्कुल हमारी जो, अ, सारी गतिविधियां बिल्कुल सही दिख रही हैं, लेकिन क्या ये बात एक्चुअल में करेक्ट है कि, अ, potential की वैल्यू जीरो रख के हम electric field को जीरो दिखा सकते हैं? सोचने वाली बात है। तो लग तो रहा है यहाँ से, कोई बात नहीं, थोड़ा सा एग्जाम्पल्स देखते हैं। मान लो मैंने आपसे बोल दिया कि एक स्क्वायर के वर्टिसेस में मैंने Q, Q, minus Q, minus Q रख दिया। अब इसका सेंटर पे आप electric field लिखो, electric field लिखो, क्या इसकी वजह से इधर और इस माइनस क्यू की वजह से भी इधर, और इसकी वजह से इधर और इस माइनस क्यू की वजह से भी इधर, यानी नेट किधर आएगी, इधर की तरफ, यानी नेट जो है वो जीरो नहीं आएगी, it's not equal to zero. But potential लिखो, इसकी वजह से के क्यू बाई आर, इसकी वजह से के क्यू बाई आर, इसकी वजह से माइनस के क्यू बाई आर, इसकी वजह से माइनस के क्यू बाई आर, या दो सब चारों का अपने एक दूसरे को काट देंगे, यानी potential की वैल्यू कितनी आ जाएगी, जीरो। यानी अगर potential जीरो है, it doesn't imply that electric field भी जीरो होगा, या electric field जीरो है, इट डजंट, डजंट इंप्लाई कि, uh, potential भी जीरो होगा। तो we can't say that if the potential is zero then electric field is also zero, we can't say predict, we can't predict that. ये कभी जरूर, एकदम ट्रू नहीं हो सकता ये बात। तो यहाँ से कुछ अच्छी चीज़ें आपको सीखने को मिलेंगी, कुछ नई चीज़ें सीखने को मिलेंगी कि आपके दिमाग में जो पिक्चर बनी हुई है कि नहीं अगर electric field जीरो है, अगर सॉरी अगर potential जीरो है तो electric field भी जीरो ही आएगा, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। Potential जीरो हो सकता है बट जरूरी नहीं वहाँ पे electric field जीरो, ठीक है ना। तो ये चीज़ें कहाँ पर एकदम एक्चुअल में लगती हैं, ये भी हम आगे देखने वाले कंडक्टर्स में किस तरह से potential electric field खेल समझते हैं, उसको भी बहुत जल्दी देखेंगे। तो इस चीज़ को आप बहुत गहराई से एक नोट पॉइंट डाल के लिख लेना।
तो यहाँ तक बात आपको आई होप क्लियर हो गई होगी। अब दूसरी बात हम इसमें क्या करते हैं कि आपको ग्राफ को भी अंडरस्टैंड करना आना चाहिए, ग्राफ को समझना आना चाहिए कि हम किस तरह से इस ग्राफ को समझ सकते हैं, ग्राफ की हेल्प से potential एनर्जी प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ग्राफ सॉरी ग्राफ की हेल्प से potential प्रेडिक्ट करते कर सकते हैं, ग्राफ की हेल्प से electric field प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि अगर ये electric field का कर्व है तो potential का कर्व किस तरह का बन रहा होगा। ये सारी चीज़ें भी प्रेडिक्ट करना हमें आना चाहिए। देखो ध्यान से, मान लो मैंने आपसे बोल दिया कि ये कुछ इस तरह से electric field का और थोड़ा बढ़िया बना देते हैं, समझ आए। इस तरह से कुछ एक ग्राफ है, इधर का पोर्शन हटा दो, कोई ज़रूरत नहीं है इसके। इस तरह से कुछ एक ग्राफ है, ठीक है। ये electric field और एक्स का ग्राफ है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। या आप इसको potential कर लो, ज़्यादा अच्छा है। Potential और एक्स का ग्राफ दिया गया है। आपसे बोला गया है कि बताओ, कुछ पॉइंट्स मार्क किए गए हैं, point A, point B, point, यहाँ मत मानो इसको, पॉइंट, अरे पॉइंट सी, ठीक है, और पॉइंट, पॉइंट डी। इन पॉइंट्स पे बताओ कि electric field की डायरेक्शन क्या होगी। Potential खाली कर्व दिया गया और आपसे electric field की डायरेक्शन पूछी गई। देखो ध्यान से, एक बात हम समझते हैं, एक बात हम क्या जानते हैं कि electric field जो होता है that is equal to minus D V by D x. इसका मतलब यार डी सिंपल आर के टर्म्स में लिख लेते हैं, D V by D R, चलो एक्स में लिख लेते हैं क्योंकि मैं एक्स एक्सिस दी गई है। इस स्टेटमेंट का तात्पर्य क्या है कि जो भी हमारा, अ, वी और एक्स, वी और एक्स का जो भी कर्व बन रहा होगा उसका स्लोप दर्शाता है D V by D x. D V by D x क्या दिखाता है? वी एक्स कर्व का स्लोप। क्या ये बात क्लियर है कि वी एक्स कर्व का, कर्व का जो भी स्लोप होगा वो D V by D x से निकल रहा है। अब दूसरी बात कि वो जो स्लोप निकल रहा है उसको निगेटिव से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, उसको उल्टा कर रहे हैं, यानी अगर स्लोप, स्लोप इस तरह से है तो उसको निगेटिव कर देंगे तो इस तरफ हो जाएगा, ठीक है ना। तो उसका निगेटिव करने पर हमें electric field मिल रहा है, यानी जो स्लोप की डायरेक्शन है उसके अपोजिट डायरेक्शन में उन्हें electric field की डायरेक्शन होगी। आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं। सबसे पहले पॉइंट ए पर देखते हैं, क्या पॉइंट ए पर, पॉइंट ए पर जो स्लोप है वो जीरो है। यहाँ पर स्लोप की वैल्यू कितनी है? जीरो। देखो हम लोग सिर्फ v और x की बात नहीं कर रहे, हम सिर्फ स्लोप की बात कर रहे हैं। देखो इस पॉइंट पर अगर आप स्ट्रेट लाइन खींचोगे, टेंजेंट खींचोगे तो वो आपको parallel to the x axis आ रही है। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर जो स्लोप है वो parallel to the x axis, यानी स्लोप की value dv by d x की वैल्यू कितनी है यहाँ पर? जीरो। यहाँ पे electric field की वैल्यू मतलब कितनी हो गई? जीरो। क्या यहाँ तक बात क्लियर है? दूसरी बात, बी पॉइंट पर आ जाओ। क्या बी पॉइंट पर, क्या बी पॉइंट पर स्लोप कुछ इस तरह की आ रही है?
अर्थात स्लोप अगर इस तरफ को है तो जो electric field होगी, जो देखो आप स्लोप इधर का मतलब क्या है, क्या स्लोप पॉजिटिव है नेगेटिव है? स्लोप पॉजिटिव है, इसका मतलब है कि electric field किस डायरेक्शन में लगेगा, नेगेटिव डायरेक्शन में। स्लोप क्या है, D V by D X, ये बी की बात कर रहे हैं, ये बी पॉइंट के लिए स्लोप क्या है, स्लोप जो है that is positive. Positive negative slope समझते हो ना, ये भी नहीं पता है। देखो इधर, ये पॉजिटिव स्लोप, ये नेगेटिव स्लोप, ठीक है ना। This is the positive slope, this is the negative slope. कोई दिक्कत? देखो ध्यान से, कुछ उल्टा तो नहीं लिखा ना मैंने, नहीं सब सही है। हम्म, मैंने शायद उल्टा लिख दिया क्या, ये नहीं पॉजिटिव ये नेगेटिव। देखो तुम लोग के चक्कर में खुद भूल जाता हूँ मैं। नहीं सही है, सब सही है। हम्म, चलो तो ये क्या आ गया, D V by D X यहाँ पर कितना कैसा पॉजिटिव, तो electric field की डायरेक्शन किधर होगी, नेगेटिव डायरेक्शन में। सही है, कोई दिक्कत है यहाँ तक? ये नेगेटिव, ठीक। अब देखो यार मुझे कंफ्यूजन हो क्यों हो रहा है इसमें इतना, मैंने उल्टा लिखा हुआ है, ये ये नेगेटिव है, ये पॉजिटिव है, यानी ये आपका नेगेटिव है और जो electric field आएगा that will be positive, that will be, ये नेगेटिव है और ये आपका पॉजिटिव आएगा, ठीक है ना। देखो मेरा दिमाग कहाँ चल रहा है, यहाँ तक कोई दिक्कत? Electric field की वैल्यू किधर आएगी, पॉजिटिव। हम इस तरह से अपन याद रखते हैं, देखो किस तरह से, y is equal to M X plus C का जो इक्वेशन होता है, वहाँ से एक बार इमेजिन कर लो, गड़बड़, गड़बड़ी नहीं होगी। वो क्या होता है, m क्या होता है, स्लोप होती है, और c क्या होता है, y एक्सिस पे इंटरसेप्ट होता है। तो इस तरह का इक्वेशन दिखाया जाता है, कुछ इस तरह का। तो इस पे क्या होता है, स्लोप इस तरह से लेते हैं लोग थीटा, और उसमें लेंगे तो इसमें क्या हो जाएगा, उल्टा थीटा लेना पड़ेगा। हाँ देखो सिंपल सा होगा ना, इसमें उल्टा थीटा लेना पड़ेगा, इस तरह स्लोप नेगेटिव, इसमें क्या होगा, सीधा थीटा लेंगे तो स्लोप हमारी पॉजिटिव आएगी, ठीक है ना। कभी कभी दिमाग काम करना बंद कर देता है, ठीक है ना। तो I hope यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी। अब देखो जैसे मान लो सी पॉइंट पे बात करिए, थोड़ा मैंने साफ नहीं बनाया सी को इस तरह से, तो यहाँ पर क्या होगी, स्लोप हमारी कैसी है, पॉजिटिव। स्लोप कैसी है यहाँ पर, पॉजिटिव, तो electric field कैसा होगा इस जगह पर, electric field जो होगा सी पॉइंट पर वो कैसा होगा, नेगेटिव। यहाँ पर क्या है, स्लोप जीरो है, बिल्कुल बॉटम मोस्ट पॉइंट है, इसका मतलब electric field यहाँ कितना होगा, जीरो। कोई दिक्कत है यहाँ तक? तो इस तरह से आप स्लोप को रीड करना सीखो कि हम ग्राफ की हेल्प से किस तरह से देख सकते हैं कि अ, electric field और potential में किस तरह का रिलेशन। अब मान लो उल्टा ग्राफ दिया गया, ई एक्स कर्व का ग्राफ दिया गया, ये आपके पास इधर ई हो इधर एक्स हो, तो आपसे बोल दिया potential किस तरह से फाइंड करेंगे, तो ई एक्स कर्व का, इस कर्व का एरिया, इस कर्व का एरिया हमें potential देगा। ये मायने ऐसा रखना है। आपको किसी भी एक, कोई भी एक ई एक्स कर्व दिया गया, मान लो कुछ इस तरह का दिया गया है, इस तरह कुछ दिया गया है, ठीक है, ये ई है, इधर एक्स है, बताओ potential कितना होगा। तो आपको करना क्या है, इसका एरिया निकाल लेना सिंपल। तो आप इसको दो भागों में तोड़ दो, पहले इसका एरिया निकाल लो, फिर इसका एरिया निकाल लो, जो भी आ रहा हो जोड़ दो, वही potential आएगा। तो क्या जाएगा, area curve, area under the curve के बराबर। तो दोनों तरह से आपको जो कर्व है उसको रीड करना आना चाहिए कि हम किस तरह से कर्व की सहायता से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है ना। तो कर्व बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, इसको आप नोट करो। तो electric field और potential में आई होप यहाँ तक की बातें मतलब कोई दिक्कत नहीं दे रही होंगी, और जो भी है सब कुछ क्लियर होगा। अगर कोई डाउट भी आ रहा है तो आप कमेंट सेक्शन में जाके नीचे पूछ सकते हो, ठीक है। अब अगली चीज़ हम इसमें क्या बात करते हैं, वो potential में थोड़ी सी आखिरी चीज़ बन जाती है, that is equipotential surface. क्या चीज़, equipotential surface. Equipotential surface नाम समझ आ रहा होगा, इक्विपोटेंशियल मतलब potential कुछ इक्वल से कुछ रिलेटेड है ये, मतलब potential जहाँ पर इक्वल जिस सरफेस पर होगा सिंपल उसको बोलते हैं हम Equipotential surface. जिस सरफेस पर potential इक्वल हो, किसी भी जगह पर potential में कोई डिफरेंस ना आ रहा हो, जिस सरफेस पर potential में कोई डिफरेंस ना आ रहा हो, इस तरह की सरफेस को बोलते हैं Equipotential surface, ठीक है ना। मान लो इस तरह से कुछ electric field दी गई है, कांस्टेंट electric field, ठीक है, और आपसे बोला गया है कुछ इस तरह का एक सरफेस दिया हुआ है, इसमें बिल्कुल पैरेलल electric field को कट करता हुआ, मतलब बिल्कुल इस तरह से परपेंडिकुलर कट कर रहा है, ठीक है ना, दिख रहा था प्लेन में तिरछा है लेकिन परपेंडिकुलर है, ठीक है ना, एक ही पॉइंट पर सारी कर रहे कट कर रहे हैं। तो इस तरह की एक सरफेस पे क्या होगा, हर पॉइंट पे देखो यहाँ पर भी electric field की वैल्यू सेम है, electric field की वैल्यू हर पॉइंट पर सेम है, इसका मतलब potential भी सेम होगा। तो इस तरह की सरफेस को हम क्या बोलते हैं, Equipotential surface. बात क्लियर। मान लो इसी तरह से आपको एक सवाल दे दिया जाए, किस तरह से, देखो ध्यान से, कि एक पॉइंट यहाँ है, एक पॉइंट यहाँ है, ये पॉइंट है टू कॉमा फोर, ये है फोर कॉमा सिक्स, ठीक है, एक पॉइंट को यहाँ से यहाँ तक ले गए, ठीक है, तो बताओ कि कितना वर्क डन करना पड़ा, चार्ज की वैल्यू दे देगा, टू कूलम का चार्ज था, यहाँ से यहाँ तक ले जाने में कितना वर्क डन करना पड़ा, समझ आ रहा है। तो आपको करना क्या है, देखो ध्यान से, यहाँ potential लिखो, यहाँ potential लिखो, ठीक है, दोनों को घटा दो, क्यू से मल्टीप्लाई करा दो, ठीक है ना। यहाँ पे जो होगा वही potential इस सरफेस पे इक्वल होगा, इस सरफेस पे अलग होगा, ठीक है ना, अलग अलग सरफेसेस होंगी यहाँ पर, ठीक है। अब जनरली जो उनको कैटेगराइज करते हैं वो तीन तरह से कैटेगराइज करते हैं। किस तरह से, देखो ध्यान से, पहली होती है हमारी स्फेरिकल Equipotential surface, स्फेरिकल। दूसरा क्या होता है हमारा, सिलेंड्रिकल और तीसरा क्या होता है? प्लेनर। प्लेनर आप नीचे लिख लो, प्लेनर Equipotential. इस तरह का आपको फील वहाँ पे भी आ जाएगा जब आप वेव ऑप्टिक्स पढ़ते हैं, वहाँ पे आप वेव फ्रंट का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, तो वो भी इसी तरह से वो तीन तरह के होते हैं, वेव फ्रंट होते हैं वो। ये क्या है? Equipotential surface है, ठीक है ना। किस तरह से इसको समझते हैं, देखो ध्यान से। सबसे पहले स्फेरिकल की बात करते हैं। स्फेरिकल का मतलब क्या होगा कि जो एक सरफेस हो जहाँ पे potential इक्वल हो, वो सरफेस एक स्फीयर के फॉर्म में आपको बन रही हो। तो किस केस में होता है, जब भी हमारे पास चार्ज रखा हुआ है, ठीक है, इस चार्ज के चारों तरफ हम किसी भी दूरी पर जाएंगे तो वहाँ पे electric field क्या होगा, सेम होगा किसी एक निश्चित दूरी पर। मान लो इस आर, आर दूरी पर गए, इधर भी आर दूरी पर गए, इधर भी आर दूरी पर गए, यहाँ भी आर दूरी, तो उस आर दूरी पर जा करके अगर हम लोगों ने एक इस तरह की सरफेस खींची है, इस तरह की एक सरफेस खींची है, तो इसके हर पॉइंट potential क्या होगा, सेम होगा। इसको बोलेंगे spherical equipotential surface, spherical equipotential surface, ठीक है। मान लो आपसे सिलेंड्रिकल की बात करिए, सिलेंड्रिकल के केस में क्या होगा, देखो मान लो इस तरह का कोई एक चार्ज डिस्ट्रीब्यूशन, एक रॉड के पे चार्ज बिखरा दिया गया, इसमें क्या होगा, कुछ इस तरह की लाइन बन रही होगी चारों तरफ इस तरह से, ठीक है ना, इस तरह से चारों तरफ होंगी, तो उनको इंक्लोज करता हुआ क्या बनेगा, एक सिलेंडर बनेगा, ठीक है ना। इसको इंक्लोज करता हुआ क्या बनेगा, एक सिलेंडर बनेगा, इसको क्या बोलते हैं, सिलेंड्रिकल Equipotential surface, ठीक है। और प्लेनर कब बनता है, जब हमारा चार्ज इन्फिनिटी पे रखा होता है। अगर इन्फिनिटी पे रखा हुआ तो वहां से आने वाली लाइंस जो होंगी पैरेलल होंगी इस तरह की, जैसा कि अभी ये दिखाया था आपको, ठीक है ना। तो यहाँ पर जब भी हम वेव फ्रंट बनाएंगे तो किस तरह का बनेगा, इस तरह का। तो यहाँ तक बात क्लियर है। तो ये हो गया आपका planar wave front, planar wave front, ये हो गया स्फेरिकल वेव फ्रंट, ये हो गया सिलेंड्रिकल। आपसे कभी कभी इस तरह से पूछ सकता है, बताओ spherical wave, sorry wave front नहीं, अगर मैं वेव फ्रंट बोल जाऊँ तो आप Equipotential surface समझे, लेकिन दोनों कॉन्सेप्ट सेम है, तो से बार बार वो निकलता है। तो स्फेरिकल Equipotential surface कब फॉर्म होती है, जब हमारा चार्ज एक चार्ज एक पॉइंट सोर्स होता है, एक पॉइंट सोर्स की तरह चार्ज होता है, तो वहां से जब electric field लाइंस हम उनका एक एनवेलोप बनाते हैं तो वो हमारा एक स्फीयर बनता है। सिलेंड्रिकल कब बनता है, जब चार्ज एक लीनियर चार्ज होता है, ठीक है ना, एक रॉड टाइप का होता है, तो उसमें क्या बनता है हमारा सिलेंड्रिकल Equipotential surface. और प्लेनर इक्विपोटेंशियल कब बनता है, जब चार्ज कहाँ होता है, इन्फिनिटी पे। ये बात ध्यान रखोगे, चार्ज जब इन्फिनिटी पे है तभी हमारा प्लेनर Equipotential surface बनने वाला है। तो ये बात क्लियर हो गई। Equipotential, ये थी Equipotential surface की बात है, किस तरह से हम Equipotential surface को फील कर सकते हैं, ठीक है ना। उतारो। तो I hope जो potential की बातें हैं और Equipotential Surfaces हैं, किस तरह से एक electric field और potential को अपन एक साथ हैंडल करते हैं, किस तरह से ग्राफ रीड करते हैं, ये सारी बातें आपकी समझ में आ गई होंगी, ठीक है ना। फिर भी कोई डाउट रह गया हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लेना, ठीक है ना। कोई भी किसी भी तरह का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो अब चलो मिलते हैं अब नेक्स्ट क्लास में हम लोग डाइपोल पढ़ेंगे। डाइपोल में किस तरह से हम लोग क्वेश्चंस को डील करते हैं, किस तरह से सारी उसकी गतिविधियों पे हम लोग निरीक्षण करते हैं, उसका सारा हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, ठीक है। तो चलो आज की कक्षा को एक विराम देने का समय आ गया, ठीक, तो ख़त्म करते हैं, मिलते हैं अगली क्लास में। जैसे पढ़ाई करो, कोई दिक्कत हो तो बता देना, ठीक है। चलो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye.